कि खबर मंद्रेश है जहां लगातार जो है सोसल मेडिया मां ब्लैक मेलिंग के दौर जारी है ब्लैक मेलिंग के इसा दौर जारी है कि कुछ बितिये जो है यह पूरा माया जाल फैलाये हैं वह माया जाल मा आम आदमी फच रहा है और उनसे लंबी रकम युवती आइठ रहे है दिन दिशेत्र के यह पहिल बगेली न्यू चैनल महाम कनेश्तिवारी अपना पंचेन का सबेजनें का प्रणाम करी थे और सुरुआत करी थे बेहत बड़ी खबर के अपना पचेन को बताई दी मधिपदेश के महराज पूरा इलाका में रहे है वाले एक व्यापारी डेटिंग एप डाउनलोड कई के ब्लैक मेलर के चंगुल में पजी गें उनके तवर जो है पंदर दिन पहले एप डाउनलोड के इनका रहा है एमा मिले नमर पर जो है एक यूवती फोन मा बात सुरू के दिस कुछ दिना मा दुनों के बीच जो है असलील बात हो लागी लेकिन यूवती के दौरा या बातचीत रिकार्ड के लीन गए अब वाइरल करे के धमकी दई के ब्लैक मेल करे लाग व्यापारी के दौरा जो है पहले तब अद्रांबी के डर से केहुर से कुछ नहीं बताई लेकिन जब यूवती के दौरा 50,000 रुपय के मां कीन गए तब पूलिस से सिकायत कीन गए भिंड रोड ये स्थित दिन्दयाल या एक डेटिंग एप के पोस्ट रही ये मत क्लिक करें तो डाउनलोड के लिंक खुली ओफ दोस्ती ख्यातिर एक ऊप्शन मिला जो उन में क्लिक करें तो कुछ नंबर बिले उनके द्वारा एक नंबर परकाल की शिर्गाय ओव्यूवती से बात शुरू हुए गै प्रफिया उधार मागें जो ब्यापारी के द्वारा दै दीन गए उके बार जो है रूपिया मागे गए जब रूपिया नहीं देन तरिकार्डिंग वाटसप में भीजी गए और वाइरल करेके धमकी देन जाय लाग आखिर मा ब्यापारी के द्वारा एसपी आफिस पहुँच के सिकायत के इन गए पुलिस के द्वारा मोबाइल नंबर के आधार पर जाच के इन जाल लाही जो यूवती के द्वारा बतावागा है तो निश्ची तोर पर ऐसा मामलाद मा अब बेहस सतर क्राहे क्या हो शकता है सोसल मीडिया कहों न कहों वर्दा अपना के जानमाल के रक्षा हो सकते आपने परिवार के बहुत ख्याल रखाब धन्यवाद प्रडाम